सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग एक और कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन को कवर कर रहे हैं जो कि हमारी बुक में से ही है, dual nature of radiation and matter में से। ये एग्जाम्पल क्वेश्चन है, इसमें ये कह रहा है कि आपके पास एक electron है, एक प्रोटॉन है और एक अल्फा पार्टिकल है और तीनों की जो एनर्जी है वो एक टाइम पे सेम है। तो क्या आप बता सकते हो कि तीनों में से किसकी डी ब्रोगली वेवलेंथ यानी कि मैटर वेव की जो वेवलेंथ है वो सबसे कम होगी, शॉर्टेस्ट वेवलेंथ किसकी होगी? तो देखिए बहुत ही इजी भी है और लॉजिकल भी है। सबसे पहले तो तीनों पार्टिकल को आइडेंटिफाई कर लीजिए। electron आपको पता है, प्रोटॉन आपको पता है, अल्फा पार्टिकल क्या होता है? हीलियम का पार्टिकल होता है, हमें मालूम है अच्छी तरीके से, राइट। तो अब ये पूछ रहा है कि शॉर्टेस्ट डी ब्रोगली वेवलेंथ हमें पता नहीं है। डी ब्रोगली वेवलेंथ का फॉर्मूला होता है लैम्डा इक्वल्स टू में एच अपॉन में पी, जहाँ पे एच जो है वो प्लांक कांस्टेंट है और पी जो है उनका मोमेंटम है, राइट। अब अगर हमें पता लगानी है वेवलेंथ तो यहाँ पर एच की वैल्यू तो हमें पता है प्लांक कांस्टेंट की, पी की चाहिए यानी कि मोमेंटम की चाहिए, वो कैसे निकालेंगे? देखिए हमें दे रखा है कि तीनों की एनर्जी सेम है, यानी कि काइनेटिक एनर्जी क्या होता है one by two M V square, right. दोनों को ऊपर नीचे मास से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो आएगी value M square V square upon में टू एम। इसको हम लोग लिख सकते हैं पी स्क्वायर अपॉन में टू एम, क्योंकि एम वी इक्वल्स टू में पी होता है, हमें मालूम है अच्छी तरीके से, ठीक है। यहाँ से आप लोग पी की वैल्यू निकाल लीजिए, यानी कि P square is equals to में के मल्टीप्लाई बाय टू एम और पी इज इक्वल्स टू में अंडर रूट में के टू एम। सिंपल सी चीज़ है, कोई बहुत बड़ा गणित नहीं है इसके अंदर, आपको सीधे सीधे समझ में आ रहा है। मैंने पी की वैल्यू निकाल ली। अब इस पी की वैल्यू को उठा करके रख दीजिए इस फॉर्मूला के अंदर, यानी कि लैम्डा is equals to में एच अपॉन में अंडर रूट में के टू एम। अब ज़रा ध्यान से देखिए, क्योंकि हमें कह रहा है कि तीनों की जो एनर्जी है वो सेम है, तो यानी कि ये जो के हो जाता है ये तो कांस्टेंट हो जाता है, राइट। ये टू पहले से कांस्टेंट है, एच यानी कि प्लांक कांस्टेंट तो वैसे ही कांस्टेंट है, राइट। तो यानी कि ये जो वेवलेंथ है ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगी पार्टिकल के मास के अंडर रूट के, राइट। अब electron का मास सबसे कम है, प्रोटॉन का उससे 1837 टाइम्स ज़्यादा है और हीलियम का मास उससे भी चार गुना ज़्यादा है, यानी कि जो अल्फा पार्टिकल है उसका मास सबसे ज़्यादा है। तो अगर मैं उसकी वैल्यू इसकी जगह पे अंडर रूट में रखूँगा तो जो भी वैल्यू निकल के आएगी वो ज़्यादा ही निकलेगी, ठीक है। तो यानी कि जिसका मास सबसे ज़्यादा होगा उसकी वेवलेंथ सबसे कम होगी, राइट। तो आप लोग कह सकते हो कि जो अल्फा पार्टिकल है उसकी डी ब्रोगली वेवलेंथ या फिर मैटर वेव की वेवलेंथ सबसे शॉर्टेस्ट होगी, राइट। देखिए क्वेश्चन छोटा सा है लेकिन ट्रिकी है, लॉजिकल है, कभी-कभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आ जाता है, कभी-कभी अपने एग्जाम में भी पूछ लिया जाता है। सो फ्रेंड्स आई होप ये छोटा सा क्वेश्चन आपको समझ में आया हो। इसके बाद भी अगर इसके अंदर कोई कन्फ्यूजन हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन के अंदर बता सकते हो। सो फ्रेंड्स इस छोटी सी वीडियो के अंदर बस इतना ही। See you in the next one.